महांमंगल सीटी के रहवासी शेत्र में सिद्ध क्यामिकल फैक्ट्री से परीशान है, बिमारियों के साथ लोगों के घर भी खराब हो रहे हैं पुच्जान की महामंगल सीटी से लगी हुई कैमिकल फैक्टरी की वज़ा से कालोनी वासी परिशान है यहां फैक्टरी से निकलने वाले पाउडर वग कैमिकल की वज़ा से लोग बिमार हो रहे हैं कपड़े पीले पढ़ रहे हैं इसके साथ ही मकानों की दिवारों और फर्ष पीले हो गया है बदाया जा रहा है कि फैक्टरी में दवाईयां बनती है जिससे निकलने वाला कैमिकल बहुत घातक है रहवासियों ने कई बार शिकायते की हैं अगर पालिक निगम कलेक्टर कालाई प्रदूशन विभांग और MPEB में शिकायत के बाद भी कोई हल नहीं निकला है बुज़ूर का महिला कैमिकल के कर्ण कॉलोनी में नहीं रह रही है वह अपने परीजन के साथ अन्य जगा मजबूरी में रहना पट रहा है वहीं बच्चों को भी स्वास शिकायते आ रही है हम लोगों के आने के बाद हम लोगों ने आवाज उढ़ा इस फैक्टरी को हटाने के लिए पॉलिशन बोर्ट को हमने सी एमेल प्लाइन को हमने MPB को हमने सबको सूचना दे दी सबको कलेक्टरेट में जाके हमने आवेधन दे दिया आज दिनांग तक किसी प्रकार की कोई कारवाई नहीं हुए पॉलिशन बोर्ट आता है पॉलिशन बोर्ट आने के बाद यहां पे कारवाई करता है थोड़े बहुत दिन यह लगता है कि नहीं कुछ हो रहा है देन उसके बाद में फैक्टरी मालिक और पॉलिशन बोर्ट क यह संचालित होती है कि इस फैक्टरी के संचालित होने से यहां के रहवासियों में बिमारी का डर पॉल्यूशन का डर किसी भी दरह से यहां पर सेफ़ली पलोटी संचालित केमिकल उड़ता है रात को खुब आवाजी आती हम सों नहीं पाते उसके बाद जितने कपड़े सब्सक्राइब करें चलाता है जो बोल दिया समझ में नहीं आता है कि रिवाग में जो है कंप्रेंट कर रहें कि गले में तकलिपे हैं मतलब बच्चों को फुजली हो रही है मतलब सब केमिकल वगेरा उसका उड़ता है कही मरतबा उसको समझा दिया लेकिन वो सुनने को तैयार भी